जिन्हें नहीं पता, मेरा बैकग्राउंड ये है कि मैं 20 साल से सेलिंग कर रहा हूँ और पिछले सात साल से मैं मास्टर के रैंक में सेलिंग कर रहा हूँ। Merchant navy में काम करने वालों के लिए और Merchant navy फेटर्निटी के लिए बहुत बड़ी खबर है कि विद इन साढ़े तीन महीने हमारा ever given जहाज रिलीज हो रहा है और उसका क्रू अब घर भी जा पाएगा और arrest से बाहर आ रहा है। और इसके लिए मैं ever given के captain को सैल्यूट करता हूँ, ever given की ओनर्स, उनके मैनेजर्स, उनकी कंपनी को भी सैल्यूट करता हूँ और suez canal अथॉरिटी को भी thank you बोलता हूँ मैं। और सबसे बड़ी बात, उनकी फैमिली को रियली रियली बहुत सारी बधाइयाँ कि आपके घर वाले अब बड़े आराम से घर आ पाएंगे। What happened, तो इसके लिए सबसे अच्छा तो है कि मेरे चैनल पे दो वीडियो हैं, हिंदी में भी इंग्लिश में भी, कि मार्लबोरो canal blocked, वो देख लीजिए तो आपको समझ जाएगा। मैं ब्रीफली बता देता हूँ, ये बहुत ही बड़ा जहाज है ever given, 400 मीटर लंबा, 60 मीटर चौड़ा, बराबर या। और ये फंस गया था suez canal में। इसने एक हफ्ते तक suez canal को ब्लॉक रखा था, फिर उसको दिन रात मेहनत करके निकाला गया। निकालने के बाद suez canal अथॉरिटी ने उसको arrest कर लिया और वहीं पे वो बिटर लेक में एंकर पे था साढ़े तीन महीने से। इस जहाज को क्यों arrest किया गया? किसी भी एक्सीडेंट इंसिडेंट में जब ये canal वगैरह में होते हैं, जब किसी के वाटर्स में होते हैं या किसी के भी टेरिटोरियल वाटर्स में होते हैं, तो ये स्टैंडर्ड प्रोसीजर है, वो जहाज को arrest कर लेते हैं। Because जो लोकल अथॉरिटीज़ होती है या कंपनी होती है, उन्हें पता है कि जब तक जहाज हमारे बस में है तब तक हमें कॉम्पेंसेशन लेने में कोई तकलीफ नहीं होगी, क्योंकि उनका क्रू उनके पास है, उनका cargo, उनका जहाज, सब कुछ वो पकड़ के अपने पास रख लेते हैं। और ऐसे केसेस में अथॉरिटीज़ और बाहर के लोगों का हमेशा प्लान ये रहता है कि ship पे ब्लेम डाल दिया जाए। अब इस केस में क्या हुआ कि पायलट वाटर्स था suez canal में, ऑब्वियसली आपको पायलट मैंडेटरी है, पायलट था, पायलट के जहाज में कंट्रोल में ship रहता है। अगर ये किसी क्लोज वाटर्स में हो तो मैं फिर भी मान सकता हूँ कि यस, मास्टर का काम है उसे देखे और you know अगर ऐसा कुछ हुआ है तो मास्टर की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। मगर suez canal इतना पतला नैरो canal है और उसमें अगर आप साठ मीटर चौड़ा जहाज डाल देंगे, चार सौ मीटर लंबा, तो कोई जगह बचती नहीं है उसके बाद। और पायलट के पास इतना फास्ट मूवमेंट्स होते हैं, रडर एंगल मूवमेंट्स होते हैं, इंजन मूवमेंट्स होते हैं, अगर थोड़ा भी इधर उधर हुआ तो जहाज चला जाएगा। इसमें मास्टर को ब्लेम करना बहुत ही गलत है, मगर मुझे पता है कि सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी मास्टर के ऊपर आती है। और suez canal के लिए इस केस में बहुत अच्छा था कि मास्टर को ब्लेम करो, ज़्यादा से ज़्यादा क्लेम करो।
उन्होंने इनिशियल क्लेम डाला 916 मिलियन डॉलर्स का, अब मान गए हैं 550 मिलियन डॉलर।
तो इसी से पता चलता है कि इन्वेस्टिगेशन पूरी हो चुकी है और कहीं ना कहीं suez canal वालों को पता चल गया है भाई पायलट की भी गलती थी।
अब ये मैं एज्यूम कर रहा हूँ, कोई करेक्ट इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट बाहर आई नहीं है, जबकि अब तक आ जानी चाहिए थी, साढ़े तीन महीने हो चुके हैं। मगर मुझे क्या लगता है कि उनकी कंपनी जो अपने जापानीज ओनर्स हैं और बर्नार्ड शुल्टे जो मैनेजर है जर्मन का, इन लोगों के बीच में म्यूचुअल हुआ होगा कि भाई इसको बाहर मत आने दो, साथ में मिलके बताओ क्या करना है, क्या सॉल्यूशन है। और ये रीजन है कि सिर्फ साढ़े तीन महीने में ये जहाज बाहर आ रहा है, नहीं तो ऐसे केसेस में आपको पता है suez canal में ऑलरेडी बहुत सारे जहाज फंस चुके हैं जो ढाई साल तीन साल से वहां पर हैं, क्रू की सैलरी पे नहीं करी गई। तो इन साढ़े तीन महीनों में हुआ क्या क्या, जैसे ये ship को arrest कर लिया गया, कुछ दिन बाद हमारे नूसी से जो लीडर्स हैं उन्होंने फ़ोन किया, क्योंकि इस ship पे मैं बता दूं सारे इंडियंस थे, तो उनका फ़ोन आया उनका हालचाल पूछने के लिए। और अच्छा काम ये हुआ कि आईटीएफ चली गई उस जहाज पे, इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट फेडरेशन। जब वो लोग गए तो उन्होंने चेक किया कि क्रू की हालत वहाँ पे सब सही है, सब लोग हेल्थी हैं, सबको सैलरी मिल रही है, सब लोग खुश हैं, किसी का भी कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर नहीं हुआ है। इस बीच suez canal वालों ने एक अच्छा काम किया कि उन्होंने कुछ लोगों को जाने दिया, मगर ये कंडीशन रख दी कि बाकी लोग जा सकते हैं, मगर जो सेफ मैनिंग के लिए, जो सेफ्टी के लिए, ship के लिए जितने क्रू चाहिए उतने होने चाहिए, और captain घर नहीं जा सकता। तो ऐसे केसेस में मैं बता रहा हूँ captain की जिम्मेदारी कितनी ज्यादा होती है। कंपनी ने एक काम और अच्छा किया कि एक एडिशनल मास्टर को भेज दिया। एडिशनल मास्टर क्या होता है, देखो एक जहाज पे एक टाइम पे एक ही मास्टर captain हो सकता है, एक ही के पास कमांड हो सकती है, बट एडिशनल मास्टर बाकी की चीजें जो डे टू डे की रूटीन के जॉब्स होते हैं वो सारी चीजें उसने टेक ओवर कर ली होगी। और ऐसे एक्सीडेंट के बाद मास्टर को तो एकदम स्लीपलेस नाइट्स होंगी, क्योंकि उसे पता नहीं होगा वो कब घर जाने वाला है, उसके ऊपर इतनी सारी इंक्वायरीज होगी, क्वेश्चनिंग होगी। तो इसीलिए कंपनी, अच्छी कंपनी ने अच्छा काम किया, अच्छी कंपनी लाइक बर्नार्ड शुल्टे ने अच्छा काम किया, एक, एक और captain को भेज दिया जिसके स्किल सेट एकदम captain के जैसे ही है, वो किसी और ship का captain ही होगा, मगर उसको हेल्प करने के लिए भेज दिया ताकि जो एग्जिस्टिंग मास्टर है जिसके टाइम पे एक्सीडेंट हुआ है वो अपना बंदा थोड़ा रिलैक्स कर सके, आराम से थोड़ा उसका टेंशन शेयर हो जाए। मोहम्मद आयशा वाला केस आपने जरूर सुना होगा, नहीं सुना होगा तो मैं ब्रीफली बता देता हूँ। उस केस में क्या हुआ कि ship ऐसे ही suez canal में, सुएज में egypt के वाटर्स में arrest हो गया और captain इजिप्शियन था तो उसको उतार दिया गया, चीफ ऑफिसर को सेकेंड इन कमांड करके उसको captain बना के उसको ढाई साल ऊपर रखा, ना खाने का ठिकाना ना सैलरी का, बहुत ही उसकी हालत खराब थी। तो ऐसा होता है। इस दौर, इस दौरान नेगोशिएशन चले होंगे ओनर्स, इंश्योरेंस और सारी टीम के बीच में, और उन्होंने ये कंक्लूजन निकाला होगा। और यहाँ पे पॉलिटिकल प्रेशर था, जापान और egypt के टर्म्स की बात थी, जापानीज गवर्नमेंट भी बहुत स्ट्रिक्ट है और बहुत you know involve है, तो उन्होंने प्रेशर लगाया होगा। ये ओनर भी बहुत बड़ा है, ये कंपनी भी काफ़ी अच्छी है, इनके काफ़ी सारे ship Suez canal cross करते हैं, तो ओवरऑल एक बड़ा पिक्चर suez canal वालों ने देखा होगा और उन्होंने कहीं ना कहीं रियलाइज़ किया होगा कि भाई अपनी भी गलती है, भाई पायलट था जहाज पे, और अगर कोई मशीनरी ब्रेकडाउन नहीं हुआ है, मशीनरी फेल्यूर नहीं हुआ है, तो you know उन्हें भी इस बात का ब्लेम लेना पड़ेगा। और बता दूं, जब ये जहाज उसमें स्टक हुआ था, सैंड स्ट्रॉम था, विंड बहुत स्ट्रॉन्ग थी, इस केस में तो यार ऐसे ही Suez Canal को बंद करना चाहिए। लेकिन वो आप मेरा मार्बोलो canal वाला वीडियो देखिए, आपको समझ में आएगा। इन लोग के लिए बस पैसा मैटर करता है, सेफ्टी वेफ्टी सब इनकी कुछ स्टैंडर्ड है नहीं, बस तो उन्हें बस जहाज निकालना है, फ्रेट कमाना है, तो उन लाइन्स पे ये सोचते ही नहीं। अगर इतना स्ट्रांग विंड था या ऐसी हालत थी तो छोटे ships को निकाल लेते या टग की हेल्प ले लेते, कुछ कर देते। जब एक्सीडेंट हुआ बाकी के सारे पोर्ट्स आजू बाजू के सब बंद थे बिकॉज ऑफ बैड वेदर। इनका इंटेंशन सेफ्टी से ज़्यादा पैसे कमाने का है, जिसकी वजह से ये सारी चीज़ें होती है। एनीवेज, कुल मिला के कंट्री का pressure, political pressure, shipping industry का प्रेशर और इतनी बड़ी कंपनी होने के बाद होने के बाद जो अपने क्रू का, अपने cargo का, अपने जहाज का पूरा ख्याल रखती है, ये सारी चीज़ें मिला के नेगोशिएशन हुई हैं। और साढ़े तीन महीने रियली I am surprise, मतलब happily surprised and a little bit of shocked, मतलब कि इतना जल्दी ये केस कैसे सुलझ गया। केस तो नहीं सुलझा, I know सात जुलाई को इसको रिलीज करने वाले, ग्यारह जुलाई की डेट है, मगर बीच में वो लोग अग्रीमेंट मान गए। सात जुलाई को एक छोटी सी सेरेमनी होगी जिसमें एक अग्रीमेंट साइन किया जाएगा Suez Canal अथॉरिटी और ever given ship के ओनर जो कि है evergreen जापानीज ओनर्स, तो इनके बीच ये अग्रीमेंट साइन किया जाएगा। एक टग की बात की जा रही है जो कि एक, एक, एक good gesture के तौर पे एक टग दिया जा रहा है 75 टन का ever given के ओनर्स Suez Canal को दे रहे हैं और इसके अलावा वो पे करने वाले
अब मान गए हैं 550 मिलियन डॉलर।
केस आगे चलता रहेगा, मगर सेटलमेंट के हिसाब से ship को रिलीज किया जा रहा है। या आप लोगों को लगेगा कि यार एक जहाज को तो छोड़ रहे हैं, बस अरेस्ट किया था तीन महीने, बहुत छोटी बात है, बट ये छोटी बात नहीं है भाई, क्योंकि हमें ये लगा कि ये सालों साल चलेगा और captain तो यार पता नहीं कितने दिन वहां पे स्टक रहेगा। साढ़े तीन महीने एकदम ये मैजिकल है, मैजिकल। रिजल्ट आपके सामने है। हम हमेशा एम्फेसिस डालते रहते हैं कि आप एक अच्छी कंपनी ज्वाइन करिए, स्पॉन्सरशिप लीजिए, सही रास्ते से ज्वाइन करिए। देखिए इतने बड़े एक्सीडेंट के बाद भी, इतने मिलियन बिलियन डॉलर्स का भी नुकसान होने के बावजूद भी ship को निकाला जा रहा है, क्योंकि ओनर अच्छा है, कंपनी अच्छी है, इसीलिए क्रू बच गया। और इस दौरान जब ship अरेस्टेड था तो भी सबको सैलरी मिल रही थी, खाना मिल रहा था, जहाज पे अच्छा माहौल था, उनकी हालत चेक करी गई रेगुलर बेसिस पे, कंपनी का फुल सपोर्ट था। और यही आप एक किसी खराब सी कंपनी में जाएंगे, वही वो मोहम्मद आयशा वाली केस, तो ऐसे आप फंस जाएंगे सालों साल, ना पैसे मिलेंगे ना आप रिलीज हो पाएंगे। ऐसे ऐसे ओनर हैं, उनके जहाज फंसते हैं, वो जहाज को डिसोन करके छोड़ के कंपनी बंद करके चले जाते हैं। एक बार फिर दोस्तों जाते जाते ever given captain को सैल्यूट, उनकी फैमिली को बहुत बहुत बधाई, बहुत ज़्यादा खुश हूँ मैं आज। और आप लोग भी नीचे कमेंट करिए कि ये न्यूज़ सुन के आप कितने खुश हैं, कितने एक्साइटेड हैं और Merchant navy को कितना सिक्योर जॉब मान सकते हैं आप। अगर आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करते तो फॉलो करिए ship sailor Sunil. इसी के साथ दोस्तों स्टे फिट, जय हिंद, I will see you on the next one.